नमस्कार दोस्तो ट्रिक्स अंलिमिटेड में आप कास स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में डीमार्ट अप्लिकेशन के बारे में बताने वाला हूँ इस अप्लिकेशन से आप घर बेटे, ग्रोसरी, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स जैसे प्रॉडक्ट और कर सकते हैं और इसमें आपको बहुत सारे ओफर्स भी मिलते हैं तो कैसे आप इस अप्लिकेशन में अपना और बुक कर सकते हैं यहां सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को अम तक देखना होगा तो चली इस शांदार की वीडियो को शुरू करते हैं सब सब हले आपको प्ले स्टोर से डीमाट अप्लिकेशन डाउनलोड कर लेना होगा यहां अप्लिकेशन सिरफ साथ एमबी का है जल्दी से डाउनलोड हो जाएगा एप डाउनलोड हो चुका है चरीज से उपन करते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने नजर आएगा दिन इसके बाद होम पेज यहां पी उपन हो जाएगा इस अप्लिकेशन में आउडर करने से पहले सबसे पहले आपको इस अप्लिकेशन में लॉग इन कर लेना होगा इसके लिए आपको यहां पी उपर अपने प्रोफाल पर क्लिक कर देना है इस तरीके से दिन इसके बाद आपको अपना मोबाल नमबर एंटर करना है यहाँ पर एंदेन आपको continue पर क्लिक कर देना है यहाँ पर आपको अपना first name में आड़ कर लेना है एंदेन आपको save and continue पर क्लिक कर देना है आपकी mobile नमबर पर एक OTP भीजा जाएगा उसको यहाँ पर enter कर देना है और इसके बार verification successful हो जाएगा और login हो जाएगा और इसके बार आप जो चाहिए shopping कर सकते हैं सबसब पहले आपको यहाँ पर search बार दिखिएगा आप जो चाहिए यहाँ पर product search कर सकते हैं जासी कि यहाँ पर मैं search करता हूँ घी और इसके बार आपका search result आ जाएगा इस तरीके से and then इसके नेचे view all category का option मिल जाता है इसमें अल grocery, dairy products, fruits and vegetables, home and kitchen, personal care, ऐसे बहुत सारे आपको categories मिल जाते हैं आपको जो कंसी category में shopping करना है उस category को select कर लेना है इस तरीके से चले मैं हाँ पर grocery select करता हूँ और इसमें भी आपको सब categories मिल जाती है दैसकी यहाँ पर दाल है, dry foods है, डी-mart grocery, cooking oil, ghee, plus चले मैं हाँ पर दाल select करता और इसके बाद आपके सामने यहाँ पर products आजाएंगे, जो भी product आपको purchase करना है, simply उसको select कर देना है इस तरीके से, देन इसके बाद आपके सामने सारी details यहाँ पर आजाएंगी, यहाँ सब कुछ देखने के बाद आपको simply add to chat पर click कर देना है, और यहाँ product आपके bag में add हो जाएंगे, यहाँ हो गया grocery का, आप इसी तरह के से और भी categories में जाके shopping कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपे fruits open कर लिया है, simply आपको यहाँ पर click कर देना है, इसके बाद आपको quantity बढ़ानी है, तो आपे plus पर click कर देना है, आपको जितनी भी shopping करनी है, बिल्कुल इसी तरीके से आपको shopping करने नहीं है, अगर आपको कोई product नहीं मिल रहा है, यहाँ पर search bar दिया गया है, simply आपको उसका नाम type कर देना है, वहाँ product आ जाएगा, तब कुछ shopping होने के बाद आपको back आ जाना है, इसके बाद आपको back पर click करना है, उपर, आपने जो भी आपे product select किया है, उसकी list आ जाएगी, आप चाहे तो आपे कोई भी product remove भी कर सकते है, और quantity बढ़ा सकते है, छले मैं आपे एक product remove करता हूँ, आपे delete को option दिया गया है, इसके उपर click करना है, simply और वहाँ product आपके bag में से remove हो जाएगा, डी मार्ट में shopping करने के लिए आपकी minimum value होनी चाहिए 500 रुपी क जब कुछ चेक करने के बाद आपको proceed to checkout पर click कर देना है, देन इसके बाद आपको delivery mode select करना है, आप चाहे तो घर पर भी delivery ले सकते है, या फिर pick up point भर भी आप delivery ले सकते है, home delivery के लिए आपको 50 रुपे ज्यादा देना होगा, चले मैं आपे home delivery select करता हूँ, देन इसके बाद आपको address add करने के लिए tap to select पर click कर देना है, और आपको यहाँ पर add new address पर click करना है, अगर आप इसमें नए user है तो अभी आपको address मांगा जाएगा, देन आपको save to address पर click कर देना है, देन आपको इस address को select कर देना है, देन आपको यहाँ पर confirm address पर click कर देना है, देन इसके बा के बाद आपको confirm time slot पर क्लिक कर देना है दिन आपको proceed to pay पर क्लिक कर देना है और आपको payment mode select करना है आप चाहे तो यहाँ पर online भी payment कर सकते है या फिर cash and deliver भी ले सकते है चले मैं यहाँ पर cash and deliver select करता हूं और order confirm करता हूं और आपका order successfully create हो जाएगा order करने के बाद आप इसमें कुछ changes करना चाहेते हो तो यहाँ पर modify order पर क्लिक कर देना है और आप order की details देखना चाहते हो तो यहाँ पर view order पर क्लिक कर देना है और सारी details यहाँ पर आ जाएगी इसमें आपको नीचे यहाँ पर बहुत सारे offers मिल जाएंगे जैसे की deals of the month ऐसे बहुत सारे यहाँ पर चलते रहते हैं I hope आपको अच्छी तरके से समझ में आ गया होगा की कैसे यूज करते हैं अगर आपने पिते किस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक भी कर दीजे शेयर भी कर दीजे और साथ यह साथ हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजे क्योंकि मैं आपके लोजना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हू तो मलते अगली वीडियो में पत्ते के लिए स्टे कनेक्टेर